विद्युत क्षेत्र और उसकी तीव्रता में जो है संबंध को समझना और उसकी परिभाषा को भी समझना। तो देखिए यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की अगर परिभाषा की बात करें तो कोई भी आवेश का जहाँ तक प्रभाव रहता है उस, उसी आवेश का वह विद्युत क्षेत्र कहलाता है। यानी मान लीजिए एक आवेश है, यहाँ पर फोर कूलम्ब आवेश है यहाँ पर, तो इसका जो ताकत कहाँ तक चलेगा, तो इसका जो जैसे ताकत कहाँ तक चलेगा, तो मान लीजिए ये चित्र में यहाँ तक दिखाया गया है, तो यानी इस, इस आवेश का जो विद्युत क्षेत्र है यहाँ तक है, इस त्रिज्या तक। त्रिज्या अगर आर मान लें तो ये यानी कि इस आवेश का जो विद्युत क्षेत्र है ये आर त्रिज्या के पूरे आर त्रिज्या के पूरे वृत्ताकार क्षेत्र में घूमेगा विद्युत क्षेत्र। तो ये होता है विद्युत क्षेत्र कि किसी भी आवेश का जिस जगह तक प्रभाव होता है वहाँ तक उस आवेश का वह विद्युत क्षेत्र कहलाता है। उसके बाद आता है इसकी तीव्रता की बात। तो तीव्रता हो जाती है कि आ, जो तीव्रता हो जाती है कि किसी इकाई आवेश पर जो बल लगता है, किसी इकाई आवेश पर बल लगता है, यानी इकाई आवेश यानी कि एक कूलम आवेश के अनुसार मान लीजिए कि एक कूलम आवेश के अनुसार जो है इतना सा विद्युत क्षेत्र बनता है। तो इस एक कूलम आवेश द्वारा जो है यहाँ पर जितना बल कार्य करेगा वही जो है विद्युत क्षेत्र का तीव्रता कहलाता है। यानी ई बराबर हो जाता है F by Q, F by Q, E बराबर एफ बाय क्यू, लेकिन यहाँ पर जो क्यू नॉट माना गया है तो आप क्यू नॉट भी ले सकते हैं। तो आवेश को आप जिस तरह से मानेंगे उस तरह से परिभाषा बन जाएगी। तो ई बराबर हो जाता है F by Q naught, E है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, एफ है आवेश द्वारा लगाया गया बल, क्यू है खुद आवेश। तो इस तरह से हो जाती है विद्युत क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो इस तरह से आप विद्युत क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र की परिभाषा की जो है विश्लेषण आसानी से कर सकते हैं।